Sapna Hua Sach.
राम राम भाई।
राम राम भाई, राम राम। अरे हरिया, आज सुबह सुबह यहाँ कैसे?
हम्म। अरे भाई, मुझे अपने बच्चे का आपके स्कूल में दाखिला जो करवाना है।
देखो भाई, मैं यहाँ गेट कीपर हूँ, सब जानता हूँ। यहाँ तो बड़े-बड़े अफसर, सेठ, साहूकारों के बच्चे पढ़ते हैं। बहुत फीस लगती है।
हैं? पर मैंने तो कुछ और ही सुना है।
क्या सुना है भाई, जरा मुझे भी तो बताओ।
अरे भाई, मेरे पार्षद जी कह रहे थे कि काका अब तुम अपने बच्चे को भी इस पास के बड़े स्कूल में भर्ती करवा देना, हैं? फीस वगैरह सारा खर्चा सरकार देगी।
अच्छा?
बस तुम अपना गरीबी रेखा से नीचे होने का प्रमाण पत्र या अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति का प्रमाण पत्र साथ ले जाना, है? अगर उम्र का प्रमाण पत्र ना हो तब भी किसी बच्चे को दाखिला लेने से रोका नहीं जा सकता।
अरे वाह भाई, तुमने तो हमें नई बात बताई है। यदि ये सही है तो मैं भी अपनी छह साल की बिटिया को इसी स्कूल में भर्ती करवा दूँगा। अब ऐसा करते हैं, प्रिंसिपल मैडम के पास चलते हैं, हैं?
हाँ। हाँ।
चलो चलो, आओ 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 आओ।
हाँ, हाँ, चलो चलो।
मैडम जी नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते शंभू।
नमस्ते मैडम जी।
नमस्ते। आइए आइए अंदर आइए बैठिए।
जी धन्यवाद।
कहो शंभू कैसे आना हुआ?
<laughs> अब, मैडम जी ये हरिया है, अपने बच्चे का इस स्कूल में नाम लिखाना चाहते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
मैंने समझाया भी, पर ये कह रहे हैं कि अब गरीबों के बच्चों को भी इन स्कूलों में दाखिला मिल सकता है।
अरे शंभू तुम्हें नहीं मालूम? हरिया जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। सरकार ने शिक्षा का अधिकार कानून बनाया है जिसमें गरीब छात्रों के लिए भी प्राइवेट स्कूलों में 25% सीटों का आरक्षण रखा है।
अच्छा, तो मैडम जी क्या मैं भी अपनी बिटिया को दाखिला दिला सकता हूँ?
हम्म। हाँ हाँ क्यों नहीं? और हाँ आजकल हमारे यहाँ दाखिला चल भी रहा है। आप दोनों आज ही फॉर्म भरकर दे दीजिए क्योंकि जो पहले आएगा उसका दाखिला पहले किया जाएगा। बस तुम अपना बीपीएल कार्ड या फिर एससी एसटी का प्रमाण पत्र साथ जरूर लेकर आना।
देखा, मैंने कहा था ना।
<laughs> आज मेरा सपना सच हो गया।
हम्म।
मैडम जी धन्यवाद, और हरिया तुम्हारा भी धन्यवाद।
और शिक्षा के अधिकार कानून का भी धन्यवाद।
बिल्कुल ठीक। शिक्षा का अधिकार हमारा।
हर सपना सच हुआ हमारा।
हर सपना सच हुआ हमारा।